आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार नमस्कार स्वागत आपका प्राइम टीवी में मैं हूँ आपके साथ मुसकान अजमानी चलिए रुक करते हैं कुछ बड़ी खबरों के ओर सुबे के ओप मुख्य मंत्री केशब बिसाद मौरे सुल्तानपूर पहुचे नगर के पुलिस लाइन में उनका हैलिकॉप्टर लैंड हुआ इस दोरान जिलाध्यक समेत भाश्पा विधायकों ने केशब बिसाद मौरे का जमकर स्वागत किया कारिक्रम के बार डिप्टी सीयम केशब साद मौरे मीडिया से रूबरू होते हुए उन्होंने कहा कि सतरकार में अवैद अधिक्रमन करने वालों पर कारवाई की जाएगी और अगर माफियाओं ने कबजा किया होगा तो उनकी संपत्ती पर बुल्डोजर जरूर चलाये जाएगा ये जो कव्यम है मैंने कहा है वो खाली करेंगे अधान के भाजपा कारिकरताव का एक लंबे अर्से का अंतजार अब खत्म हो चुका है एक कमरे में चलने वाला भाजपा कारियाल है अब करोडों की बिल्डिंग में स्थानांतरित होने जा रहा है जिसका उद्घाटन भाजपार राश्ट्रे अध्यक्ष जेपी नड़ा आगामी 10 जून को गोरकपुर से वर्च्वली करेंगे तो वहीं सुबह के उपमुख्यमंत्रे ब्रिजेश पाठक भी इस कारिक्रम के दौरान उनके रहने के उमीद जताए जा रही है भारती जिनता पार्टी का कारियले माननी जेपी नड़ा जी 10 जून को गोरकपुर से करेंगे और साथ कारियले जो है उसमें राइबरेली भी है और इसका राइबरेली जिले कारियले का उद्धाटन माननी उपमुख्यमंत्री बिल्जेश पाठक जी करेंगे साड़े ग्यारा से साड़े बारा इसके पहले हम लोग हवन पूजन करेंगे उसके बाद मानी बिजेश पाठक जी के दौरा कारेले का उद्गाटन होगा कानपुर के विधायक सुरेंद्र मैथानी ने एक बयान देते हुई कहा कि वाटसब ग्रूप के जरिये जिले का महौल बिगाड़ने की कोशिश की गए साथी समाजवादी पार्टी के उपर निशाना साथते हुए उन्होंने कहा कि अगर किसी भी समाजवादी पार्टी के विधायक का नाम इस हिंसा में आया तो उनके खिलाफ सक्ते सक्त कारवाई की जाएगी इस जोराल उन्होंने समाजवादी पार्टी के उपर निशाना साथते हुए कहा कि अगर किसी भी समाजवादी पार्टी के विधायक का नाम इस हिंसा में सामनी आया है तो उनके खिलाफ भी सक्त कारवाई की जानी चाहिए तो आपको बताते चले कि कानपूर में हुई हिंसा को लेकर जोहां एक तरफ पुलिस प्रिशासन पूरी तरह से अलर्ट नजर आ रहा है तो वहीं अब बयालों का भी खेल जोरो शोरो से चल रहा है अगर उन्होंने इस प्रकार की टंगे में किसी को भी वाटस अप में एड्मिन वन करके और किसी भी प्रकार के कानपूर के वातावरों को बिगाडने में यदि उनका हाथ हुआ तो मैंने कमिश्र महोदे से कानपूर से बात करी है कोई भी वैत्ती शरकार को बदनाम करने के लिए कानपूर का वगातवार खराब करने के लिए या उप्त्वट बदनाम करके और पूरे । देश में हमारी च्वी गोंड़ा ब्लॉक मुझेना में ब्लॉक प्रमुक चुनाव आज संपन हो रहा है इस दोरान ब्लॉक प्रमुक के चुनाव को सकुषल संपन कराने के लिए डियम और स्पी ने सुरक्षा विवस्था का जायजा लिया और स्पी संतोष कुमार मिश्र ने कहा कि चुनाव को पूरी तरह निश्पक्ष और शान्ति पूर नढंग से संपन कराये जाएंगे जिसके लिए सुरक्षा विवस्था के कड़े इंतजाम भी किये गए है आज धानेपूर ब्लॉक मुझहना में ब्लॉक प्रमुखी का चुनाव है उसकी प्रक्रिया ग्यारा बज़े से लेका तीन बज़े तक चल ली है मद्दान का कारिय चार रूट से चल रहा है शान्ति वस्था बनी हुई है यहां पर पुलिस और प्रशाशन की व्यवस्था बहुत अच्छे तरीके से की गई है बैरियर बनाये गए हैं और कॉर्डर मनाया गया है और हमारे मैजिस्टेट और कुलिस परियाप मात्रा में लगाये गए है जिससे की कहीं से भी कोई भी अशान्ति वाली व्यवस्था ना होने पाए यहां पर चुनाव है उसको शाकुशल संपन कराने के लिए हम और डीम साब यहां पर कैम किये हुए है और साथी साथ हमारी पूरी टीम है ADM साब, ESP साब और कई तीन CEO लगाए गए है इसके अलावा 12 थानाधक्ष लगाए गए है सब इंस्पेक्टर, सिपाही, मजिस्टेट तक भी लगे हुए है और यह सुनिशित करया जा रहा है कि यह चुनाव साकुशल धंग से संपन कराया जाए और यहाँ पे एंटी राइट से लेके दंगा नियंतरन की ड्रिल करवाके भी यहाँ फोर्स को तैनाद किया गया है स्पेशल क्यूर्टी टीम भी तैनाद की गई है और एक तरीके से यह आज का अभियास जो हमारा एक ड्रिल है जो फ्राइड़ को आने वाली नमाज है उसके द्रिश्टी कट भी हम लोग यहाँ पे ड्रिल कर रहे हैं यूपी से सिविल सर्विस की परिक्षा का तीन माई को रिजर्ट आये था जिसमें बिजनौर जनपत की तीन बेटियों ने जनपत का नाम रोशन किया था गौरतला बै की बिजनौर निवासी शुती शर्मा ने यूपी से परिक्षा में टॉप किया था वहीं आज शुती अपने ग्रह जनपत में पहुँचकर शुती सर्मा ने अपने परिजनों के साथ सबसे पहले जिलाधिकारी से मुलाकात करने पहुची जहां जिलाधिकारी उमेश मिश्रा ने यूपी से टॉप पर शुती शर्मा को बुके भेट कर उनके उजवर भविश्र की कामना की है साथ ही उनके परिजनों को भी बुके भेट कर शुपकामनाय दी गई ऐसी मेरा जो काउं है वो बास्टा है चांदपुर के पास और वहीं पर मेरी जो पाखी परिवार है दादा दाजी जी वहीं पर रहते थे और ताउजी ताईजी चांदपुर में रहते हैं तो यहीं पर मैं हर हमारा जो तयोहार होता था होली दिपावली हमेशे हीं पर भीती थे जो शिक्षा हैं वो मैंने दिल्ली में प्राप्त की थी, सदार पटेल विद्धारले स्कूल से, पर जो मेरी बच्पन की आदे हैं, वो विजनौर चानपूर से भी बहुत यही तरह से जोड़ी दे हैं। जरूर, मुझे जो जम्मेदारियां दी जाएंगी, जिस शित्र में दी जाएंगी, उनको रपड़ तरीक से मैं पूरा करने की कोशिश करूंगी। उपरटेश मेरा पहला काड़र है, हुपड़ी उमीद है कि मुझे शायद इसी प्रदेश में सेवा करने का मौका मिले। किशोरी के किशोरी के शरीर पर आठ चोट के निशान थे और निजी अंग में भी गहरे जक्म थे जब स्वाट टीम ने इस मामने का खुलासा किया तो पता चला कि किशोरी को पिता नहीं बेटी के साथ दरिंदिगी करके उसकी हत्या कर दी थी वह पूरे घटना करम में पिता खाना बांगरमोग के एक बच्ची का गुम होने की सूचना प्राप्त हुए थी और इस सुवा उसका सौ बरामत हुआ था इस संबन्द में जब गहराई से च्छानवीन की गई तो और इसकी दिवेशना अत्मक कारवाई की गई तो उस समय जो है उसके माबाप के जो अविकसन थे उनके पयान थे उसमें काफी भिनता पाई जा रही थी आज जब उनसे गहराई से कूश तांच की गई तो बच्ची के पिता के द्वारा ही उसकी खत्या की गई कौशामबी जुले में एक हैरान कर देने वाली घटना सामने आई है जहां ब्लैक मेलर की धमकियों सतंग आकर एक नाबाली क्युफ्ती ने फासी लगा ली और फिर इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई दरसल नाबाली क्युफ्ती को आरोपी ने प्रेम जाल में फसा कर धोके से उसका श्लील वीडियो बना लिया था और वीडियो वारल करने की धमकी देकर आरोपी बीतेस दो साल से उसका शोशन कर रहा था जिसके बाद अब परिशान नाबाली क्युफ्ती ने फासी लगा कर अपनी जीवन नीलाब समाप्त कर ली है लखीमपूर खीरी के बसही में वनविभाग क्या वैद रूप से अतिक्रमण की गई जमीन पर बुल्डोजर चला है दरसल पिछले काफी समय से अतिक्रमण कारियों ने वनविभाग की जमीन पर कबजा कर रखा था जिसको लेकर वनविभाग ने अतिक्रमण कारियों को कबजा की गई जमीन को खाली करवाने को लेकर 6 जून तक नोटिस जारी किया गया था लेकिन अतिक्रमण कारियों ने जमीन को खाली नहीं किया था उसके बाद ये कारवाई अब प्रशासन द्वारा की गई है अव्याद अधिक्रमन पर लगातार प्रिशासन का बुल्डोजर चल रहा है जबकि बीते दो हफते पहले डियम डॉक्टर उज्वल कुमार ने 57 नामजद लोगों को नोटिस जारी कर अल्टिमेटम भी दिया था आपको बता दे कि गोंडा में डियम कार्याले से महस चंद कदमों की दूरी पर अमबेड कर चौराहे पर बीते दो हफते पहले डियम डॉक्टर उज्वल कुमार ने 57 लोगों को नोटिस भेज कर राज़ासुभा की जमीन पर मालिकाना हग जमाने वाले दुकानदारों को जम के मुख्याय योगी आदितना जहां प्रदेश के अलग अलग जिलों में जिस तरीके से अवैद अतिकरमन थे उस पर लगातार बाबा का बुल्डोजर चल रहा है वहीं जनपाद गोंडा भी इससे अचू था नहीं रहा हम इस वक्त महजूद हैं अमबेड कर चौराहे पर आपको बताते चले दो हफ्ते पहले जहां डियम डाक्टर उज्जुल ने एक अल्टीमेटम जारी किया था कि जो अवैद तरीके से कब्जा किये हुए हैं उन्हें ततकाल खाली कराए जाए और यहां दुकानदार जो है वो खुद से अपना तीन सीन हटा रहे हैं लेकिन किसी दुकानदार के लोग भी यहां मौजूद हैं हम उनसे भी बात कर लेते हैं कि जिस तरीके से दो हफ्ते पहले अल्टीमेटम दिया गया था कि वह जो आवैद तरीके से कब्जा किये हुए हैं उन्हें खाली करा दे इनकी क्या कुछ राय है क्या नाम है आपका हमारा न सब्सक्राइब तरीके से सरकार के साथ में उनको यह तंक्या जा रहा है खबर अलीगर से है जहां पैगंबर मुहम्मद पर टिपनी करने वाली नुपुर शर्मा पर भाजपा की कारवाई का स्वागत करने वाली पूर्वसपा नेत्री और वरिष्ट समासेवी रूबिना खानम ने अकबरुदीन वैसी के बयान पर कारवाई नहीं किये जाने पर देवी सीता का अपमान किया जाता है और ऐसे लोगों पर कोई कारवाई नहीं होती है और वो देश की विधान सभा में जाकर बैठते हैं नुपुर शर्मा पिरकरण पर मैं ये कहना चाहती हूँ कि नुपुर शर्मा ने जिस तरह से हमारे प्रॉफिड मुहम्मद साहब के ऊपर अपमान जनक टिपड़ी की है उनकी अपमान जनक भाशा का पिरियोग किया है इससे मैं बहुत आहत हूँ मुझे बहुत दुख जब आपकी पार्टी के नेता और विधायर जब सो करोड हिंदों की आस्थाओं का अपमान करते हैं उनकी धार्मिक भावनाओं को भढ़काने का काम करते हैं तब आपने अपनी पार्टी के नेता पर कोरका अकबरुदीन उवेसी पर कोई कारवाई की उन्हें क्या पश्वों को बांता था जहां पशु सहीत सामान भी रखा था इस दौरान घर के ओपर से विद्यू तिभाग की लाइन से चिंगारी निकली जिसकी वज़े से घर में आग लग गई और एक पशु समेत हजारों का सामान भी इस दौरान जलकर राख हो गया प्रदान जी दौरा कवर मिली कि यहां आग लग गई है और दो पशु जल गए एक की मौत हो गई है पढ़िया की इस गाय गाहल है पुरी तरह से इसका इलाज कर दिया गया है हमारे दौरा मोंके प्राग की और सायर बिर्गेडवी आई थी लेकिन जब तक आग पकावू पा आज बढ रही थी कि मार से हम वाजे पूरा मौला आ गया पूरा मौले ने पानी मार किया है लाट गई और काना हम गुषिए हुश में और हमने पानी मार किया है और एक बड़ी पहिया को बाएद लिकार लियाए उप पड़िया जर गई उसमें खबर चंदौली से है जहां चक्या कुतवाली छेतर के सिकंदर पूर गोलहडिया मोर के पास मंगलवार की देर राध, डंपर और स्कॉर्पियों की भिड़न्त हो गई इस घटना में चक्या के भाश्पा विधायक और गनर गंभीर रूप से घायल हो गई वही मौके पर ग्रामीडों ने ततकाल इसकी सूचना पुलिस को दी और मौके पर पहुचे पुलिस ने ततकाल घायलों को प्राथमिक स्वास्केन में भरती कराया जहां भाश्पा विधायक की गंभीर हालत को देखते होए चिकित्सकों ने उन्हें ट्रामा सेंटर के लिए अब रफर कर दिया है चक्या विधायक माननीय स्री कैलास खरवार आचाड़े जी अपने स्कॉर्पियों से थाना चक्या अंतरगत अपने आवास पर जा रहे थे तभी वास्ते में गोलिया पेट्रॉल पंप के पास उनकी स्कॉर्पियों गारी एक डंफर से टक्रा गई जिसके उपरां घंदोंगटना की जानकारी होते ही इस पी एडिशन इस पी अपरेशन चित्रा दिकारी चक्या और इस्पेक्टर चक्या ततकाल मौके पर पहुँच गया मनिये विधायग जी एवनों के साथ अन्य भाईलों के चारे तू ततकाल उन्हें कम्मूनिटी हिल्थ सेंटर चक्या ले जाया गया खबर रायबरेली से है जहां शादी में जा रहे युवक का ज्वैलरी और नगदी से बरा बैग मैजिक में छूट गया था जिसके बाद युवक ने लाल गंज थाना चौराहा ज्यूटी पर तैनात याता यात सिपाही से इस बारे में मदद से गुहार लगाई वह सिपाही ने मैजिक को ढूट कर युवक का बैग कबजे में लिया और बैग में रखे सोने के जेवराद बेस रक्षित युवक को लोटाया जिसके बाद युवक ने खुशी जताई और सिपाही का धन्यवाद भी दिया आपको बताते चले कि ये सारा मामरा लाल गंज को त्वाली चेत्र के गांधी चौराहे का बताया जा रहा है फिलहाल इस बुलिटिन में इतना ही देश रप्रदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार